Hello everyone, this is Dr. Manalini Manoj, I am an embryologist और मैं हमेशा आपके साथ health related informative video शेर करती हूँ आज हम IVF सीरीज का अगला वीडियो देखेंगे IVF का अगर हम मतलब समझे तो उसमें स्त्री वीज और पुरुष वीज इन दोनों को मिलाने का जो procedure होता है उसे ही IVF कहा जाता है आपने सुना होगा, अगर किसी चीज की बहुत अच्छे से तयारी की जाए तो उसका result भी बहुत अच्छा ही होता है तो IVF में स्त्रीवीज और पुरुषबीज इनको मिलाने से पहले अगर स्त्रीवीज और पुरुषबीज इनकी quality अच्छी हो जाए तो उसे कहते हैं इस IVF प्रोसेस के लिए आप अच्छी तयारी कर रहे हैं IVF के पहले हम डॉक्टर्स आपको कुछ इन्वेस्टिगेशन या फिर कुछ प्रिपरेशन करने के लिए कहते हैं उन सब टेस्ट का उन सब इन्वेस्टिगेशन का आफिर परपस क्या होता है जी हां जो अभी हमने कहा कि IVF के लिए आपको स्त्रीवीज और पुरुषबीज देंगे आफ्टर IVF ये जानना बहुत ज़रूरी होता है साथ ही साथ अगर महिलाओं के बारे में मैं बात करूँ तो टेस्ट्व बेबी यानि कि IVF बेबी तयार करने के बाद क्या आपका शरीप पूरी तरीके से प्रेगनसी के लिए तयार है क्या जी हां इस बात पे मैं आपके साथ कुछ शॉट्स वीडियो फिलाल शेर कर रही हूं क्या आप प्रेगनसी के लिए फिट है तो उन चीजों को भी आप मिस नहीं करिएगा प्रेगनसी के लिए क्या फिट है ये जानने के लिए भी कुछ इन्वेस्टिगेशन करवाने पड़ते हैं प्रेगनसी फ बच्चे को इस प्रेगनसी को संभाल सकती है इन सारी चीजों को देखना जाचना परतना और सिपको आप आपकी आईवेस्ट की पूर्वतेयारी में देख सकते हैं साथ ही साथ जब भी आप आईवेस्ट्रीटमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं तो उसका एक सबसे मेज और पहला पार्ट होता है वो होता है काउंसिलिंग का आपके केस में आपको जो भी आप आईवेस्ट्रीटमेंट करवाने जा रहे हैं उसकी कितनी ज़्यादा जरूरत है उसी के साथ साथ आपके केस में आईवेस्ट के जो सक्सेस रेट है वो कितना अच्छा है कई बारना आप जब hospital चूज़ करते हैं या फिर IVF Center चूज़ करते हैं अपनी treatment करवाने के लिए तो आप यह survey करते हो कि उस Center का success rate कितना है तो वह success rate hospital का हो सकता है लेकिन आपके case में आपके IVF case में success rate आने के chances कितने हैं कितना success है यह जानना ज़्यादा जरूरी होता है क्योंकि हर एक patient का history अलग होता है requirement अलग होता है तो आपके इसाब से IVF में ऐसा कौन सा part डॉक्टर को use करना जादा बहतर रहेगा ताके आपके pregnancy के chances बढ़ जाए यह आपको counseling section में ही समझ लेना बहुत ज़रूरी होता है उसी के साथ साथ इस पूरी प्रक्रिया में IVF की treatment में आपको खर्चा कितना आने वाला है यह भी बात आपको अच्छी त कौन सी चीजों को inform करते रहना चाहिए इन सारी बातों को और मन की तयारी करने के बाद ही आप आपकी IVF treatment के लिए शुरुबात करिएगा अब बात करते हैं कुछ investigations के बारे में जी हाँ कुछ test, कुछ investigation जिसमें सबसे पहले महिलाओं की अगर मैं बात करूँ तो एक internal sonography करव होते हैं या पर कुछ fibroids होते हैं, कुछ addegens होते हैं, adenomyosis होता है, कई बार जब आपकी फालोपें tubes तक doctors पोशते हैं तो वहाँ पर पानी भरा हुआ है, ये दिखता है, एक साइड पे या दोनों साइड पे, उसे hydrosalphings भी कहा जाता है, या फिर fibroid की वज़े से कोई path आ करना ज़रूरी होता है, उसके बाद ही आइवेफ के लिए आपको प्रोसीड करना चाहिए, इस sonography के साथ-साथ आपको AFC का भी बहुत important role वहाँ पे समझ में आता है, AFC याने की anterior follicular count, क्यूंकि उस वज़े से आपकी ovary में कितना अच्छा count है, और आपको कितने injections लगेंगे कितना dose लगेगा, ये बाद भी डॉक्टर को समझ में आ जाती है, इस तरीके से डॉक्टर को पूरी तरीके से बच्चेदानी, बच्चेदानी के साथ जूडी हुई fallopian tubes, अंडाशय, ओभरी, आपका endometrial receptivity अच्छा है क्या, आपका anterior follicular count अच्छा है क्या, इसके बारे में पूर्वानुमान सब तरीके से आ जाता है, उसके आधार पर डॉक्टर आपकी treatment का line of treatment discuss करते हैं, ब्लड टेस्ट की अगर हम बात करें तो सबसे basic blood test जो होता है CBC यानि की complete blood count वो भी आपको करवाना होता है, उसमें HB एक most important factor देखा जाता है और या फिर कोई infection है, WBC, RBC, platelet count ये सारी चीजों को देखा जाता है, अगर HB कम है, आनेमिक patient है, तो उसकी हिसाब से भी आपको hematemic drugs दिये जाते हैं, ताकि अपका HB नॉमल हो जाए, थाइरोड ये एक अलग investigation important होता है, क्योंकि अगर thyroid level बढ़ा हुआ है और आपको pregnancy रह जाती है, तो during pregnancy बच्चे की growth के लिए thyroid hormone बहुत दिक्कत दे सकता है, इसलिए pregnancy का try करने से पहले आपका thyroid hormone नॉर्मल range में रहना बहुत जादा जरूरी होता है, प्रोलक्तिन ये एक और hormone है जिसका normal होना शरीर में IVF treatment शुरू करने से पहले important होता है, क्योंकि उस वजह से भी आपके case में जो दवाईया दी ज आपको चेक कर लेनी चाहिए और वह भी विदिन नॉर्मल लिमिट होने के बाद ही आपको IVF treatment के लिए start करना चाहिए, और एक जो routine viral markers जिसे बोलते हैं, जैसे कि HIV, hepatitis B, hepatitis C, इनका भी कर लेना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, ताकि कोई भी infection, pelvic area में है या नहीं, इस ब blood investigation है, जिसमें आपका ovarian reserve पता चलता है कि ovary में अंडा बनाने की कितनी अच्छी खशमता है, या फिर कितने अच्छे अंडे ovary बना सकती है, इस बात का पता MHC investigation से भी चलता है, ये सारा एक जो protocol है, वो मैलाओं के लिए है, अगर पुरुशों की मैं बात करूँ, तो उनक markers, hepatitis B, hepatitis C और HIV, इसका कोई infection तो नहीं है, ये चीज़ दे की जाती है, पुरुशों के इसमें सबसे important जो test होता है, वो होता है, semen analysis, जी हाँ, वीरे की जांच, वो वीरे की जांच, वो वीरे की जांच, WHO 2010 के अनुसार, उसके पूरे जो parameters है, वो normal है या नहीं, इन बातों को देखा जाना चाहिए, और अगर कुछ गरबड़ी है, semen reports में, तो आप आपके semen quality को optimize करने के लिए, तीन मेने से लेके 6 मेने तक दवाईया ले सकते हैं, जिसमें बहुत सारे antioxidants होते हैं, जिसके बारे में मैं कई सारे shots में फिलाल बता रही हूँ, तो इस नहीं करिएगा, उन tips को utilize करिएगा, ताकि आपका semen quality भी improve हो जाए, कई बार patient से बात करने के बाद, अगर doctor को लगता है कि ये investigation पुरुषों में भी जरूरी है, तो जैसे serum FSH, serum LH, serum testosterone, ये blood investigation भी पुरुषों को suggest की जा सकती है, कई centers में एक mock ET ये भी एक procedure होता है, यानि कि बच्चा तयार करने के बाद, जो अपने को वापस बच्चेदानी में छोड़ना है, उसकी एक practice kind of thing, या फिर जो रास्ता है बच्चे को बच्चेदानी में छोड़ने का वो रास्ता सही है या नहीं है, क्या वहाँ पे कोई block है क्या वहाँ पे कोई problem है, ये चीज़ देखने के लिए भी mock ET procedure करवाया जाता है, लेकिन अगर आपके case में hysteroscopy, IUI या फिर एक IVF अगर आप अरड़ी कर चुके हो, तो ऐसे cases में mock ET की कोई जरूरत नहीं होती है, तो centers में वो perform नहीं की जाती है, तो इस तरीके से IVF को plan करने क पहले या फिर IVF treatment शुरू करने से पहले ये सारी चीजों की एक पूर्व तयारी जिसे बोलते है, या फिर हम पहले से prepared रहे आने वाले IVF के treatment के लिए तो ये सारी चीज़े उसमें include होती है, आज हमने देखा कि IVF के पहले आपको कौन-कौन सी तयारी करना जरूरी होता है, आने वाले कुछ वीडियो में हम देखेंगे step-by-step IVF किस तरीके से आगे बढ़ता है और आपको कौन-कौन सी चीजों को ध्यान में रखना चाहिए, क्या precautions लेनी चाहिए, सब के बारे में detail information आपके लिए वीडियो आने वाले हैं, तो चानल को subscribe करके रखिएगा, bell icon पे click कर करिएगा और all notifications पे भी click करिएगा ताकि अगला वीडियो आप मिस नहीं करेंगे, इस वीडियो को आपने like तो कर ही दिया होगा, कुछ सवाल है तो comment section में जरूर पूछिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए information के साथ, तब तक के लिए अपना खयाल रखिए, स्व करिए, कर रखिए अपना खया क मिलते हैं और कर दो एज कर दो कर दो एभिएगादा बच्छ करोड़ कर दो कर दोएगा.